हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना इंग्लिश का सेशन को आगे बढ़ाने जा रहे हैं दोस्त, class 12 का। हम लोग क्या कर रहे हैं, पोएट्री सेक्शन को आगे बढ़ा रहे हैं। मतलब जो कविता है इंग्लिश की, हम लोग पहले उसको पढ़ रहे हैं और उसके बाद हम लोग फिर कहानी में आएंगे दोस्त, प्रोज में आएंगे। तो आज जो कविता हम लोग पढ़ने वाले हैं अंग्रेजी में, वो है Song of myself. दोस्त हम लोग अपना Rainbow का पढ़ रहे हैं दोस्त, ठीक है। ये जो कविता है ये किसके द्वारा लिखी गई है? वॉल्ट विटमैन के साहब। ये साहब लिखे हैं। इनका जो लाइफ है 1819 से लेकर 1892 तक, मतलब उस समय उनका जन्म हुआ होगा और इस समय वो अपना देहांत हो गए होंगे। इनका मतलब लाइफ स्पैन इनका यही था। तो सबसे पहले हम लोग इस कवि के बारे में सीखेंगे और फिर कविता। कविता बहुत मज़ेदार है दोस्त। ये बताने की कोशिश की जा रही है कि हम लोग खुद के बारे में कैसा सोचते हैं, मतलब कवि के नज़रों से, कवि के नज़रों से हम लोग कैसा सोचते हैं, किस तरह का हमारा भावना है हमारे खुद के प्रति। इन्हें उन्हें ताके की जरूरत नहीं है, ध्यान दिया लोग जवाब सुना का हम बोलल चाहता नहीं। Walt Whitman the people's poet, ये कैसन कवि थे? लोगों के कवि थे, मतलब लोगों के बीच रहने वाले कवि थे, लोगों की बात करने वाले कवि थे। मतलब जैसे आपके मन की बात को कोई बोले, मेरे मन की बात को बोले, हम सबके मन की बात को कोई बोले, मतलब ये उस टाइप के थे। Is perhaps the most individualistic literary figure that America has ever produced. मतलब अमेरिका में इतने भी कवि पैदा हुए उसमें ये अपने फील्ड के सबसे बेहतरीन कवि जो कि किसी खास चीज के बारे में कविता लिखते हो। इंडिविजुअलिस्टिक, इंडिविजुअल मतलब होता है कोई खास, जैसे हम लोग खुद एक इंडिविजुअल हैं, मतलब हम अकेला एक खास आदमी हैं, जैसे आप एक खास हैं, वो एक खास है, उसी तरह से इंडिविजुअलिस्टिक की बात करते हैं हम लोग। He began working as a carpenter before his twelfth birthday. जब तक इनका 12वां जन्मदिन नहीं हुआ था तब तक ये कैसा काम करते थे?
कारपेंटर का, मतलब बढ़ई का। He also worked as a printer, teacher and editor and was volunteer nurse during the Civil War. ये कैसा काम करते थे? प्रिंटर का भी काम किए छापाखाना में, टीचर पढ़ाने वाले में, एडिटर संपादक के रूप में, और वॉलंटियर नर्स। वॉलंटियर नर्स मतलब यहाँ पर नर्स शब्द का प्रयोग किया गया है, लेकिन यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, जो स्वेच्छा से किसी का सेवा करते हैं, स्वेच्छा से किसी का सेवा करते हैं। वॉलंटियर का मतलब क्या होता है? स्वेच्छा से। हमको मन किया आपको पढ़ा देना, हम पढ़ा दिए। मेरी इच्छा है आपको सिखाना बाबू, अगर मेरी इच्छा है तो हम आपको सिखाएंगे, नहीं इच्छा है तो हम नहीं पढ़ाएंगे। बहुत लोग क्या करेगा, हम आपको जैसे सिखा रहे हैं तो बदले में तो कोई पैसा आपसे नहीं मांग रहे। कोई क्या करेगा, आपको सिखाएगा तो आपसे पैसा मांग लेगा, तो बोलेगा भैया आपको मेरा कोर्स ज्वाइन करना है, ये कोर्स को ज्वाइन करना है तो चार सौ रुपया दीजिए, तीन सौ रुपया दीजिए तो आपको कोर्स मिलेगा, नहीं दीजिएगा तो कोर्स नहीं मिलेगा। हम तो भैया सिखाते हैं तो हम तो चवन्नी भी चार्ज नहीं करते किसी से, हम तो आपसे चवन्नी नहीं मांगते। हम यहाँ भी पढ़ाते हैं लोगों को तो बोलते हैं भैया हमको ट्यूशन फीस के नाम पर एक गिलास पानी पिला दीजिएगा। देखिए, सिखाना पढ़ाना मेरा पैशन है दोस्त, हमको इच्छा है हम सिखाएं, हम टीचर नहीं हैं बाबू। I don't want to be a teacher at all, I just want to make you learn something what I have. I just want to convey all those things to you guys. This is a very basic things. हमारा मेन उद्देश्य है दोस्त कि जो हमारे अंदर में है हम आपको सिखा दें। हमारा उद्देश्य नहीं है कि हम आपको पढ़ा दें। पढ़ाना is something else and making you eligible for something is something different. ठीक है, ये अंतर है। इसलिए हम कभी भी हम अपने आप को टीचर नहीं बोलते हैं बाबू। हमारे पास कुछ है जो आप ले लीजिए, बात खत्म है, बस वही बात है यहाँ पर।
Whitman's poetry, all of which is collected in Leaves of Grass, is known for its free rhymes and lack of rhyme. देखिए कितना बड़का बात बोलल बा, ध्यान दिया लोग। विटमैन्स पोएट्री, जो इनकी जो कविताएं हैं कैसी हैं, ऑल ऑफ विच, सारी की सारी जो है, is collected in leaves of grass, जैसे घास के पत्तों की तरह ये एक तरह से समटाया हुआ है। इनके कविताओं का जो संग्रह होगा ना उस टाइप पे, जैसे कलेक्शन होता है ना भैया, हम लोग किताब है, किताब में बीस गो चैप्टर है, तो वैसे ही कविता जो लिखे होंगे कविता का एक संग्रह होगा जिसको कि लीव्स ऑफ ग्रास बोला जाता होगा। Is known for its free rhythm, मतलब रिदम फ्री है। जैसे हम लोग कोई भी चीज को कैसे हम लोग पढ़ते हैं, रिदम में पढ़ते हैं, हम लय में पढ़ते हैं। एंड लैक ऑफ राइम, मतलब इसमें जो उस तरह का शब्द है मतलब ऐसे ही लिख दिया गया है एकदम, जैसे सब कोई कविता पढ़िएगा ना तो कविता लगेगा कि एकदम गावल जैसन हो रहा है, लेकिन कोई गा रहा है तो मैंने गाइए रहा है, ई टाइप का। एक होता है कि एकदम जस्ट, आजकल तो बहुत सारा आप सुनते होंगे, कोई गाना गाता है तो लगता है कि जैसे बतिया रहा है आपसे, ठीक है। अब पता नहीं उसको क्या नाम से बोला जाता है, वो हमको नाम नहीं याद है, कौन गाता है यार, बादशाह वो नहीं है गायक, हरियाणा ना पंजाब वाला, उस टाइप का बहुत लोग हैं जो गाता है, ठीक है। अगला जो है, Whitman's first published it at his own expense in 1855। ये पहली बार 1855 ईस्वी में अपने खर्चे पे, देखिए लिखा है ओन एक्सपेंस पे, अपना पहला किताब को पब्लिश करवाया, ठीक है। However, the free form of the poem and the joyful dedications to the importance of the individual were not well received at first. शुरू शुरू में जब ये छपवाते हैं ना, देखिए शुरू शुरू में कोई कोई काम करता है ना, जैसे आप भी कोई काम कीजिएगा ना तो आपको रिकॉग्निशन नहीं मिलेगा, पहचान नहीं मिलेगा। शुरू में रगड़ घास करना पड़ता है, जूता घिसियाना पड़ता है सब कोई को। तो आप हूँ मेहनत कीजिएगा, जैसे हम मेहनत कर रहे हैं, आपको सिखाने का ट्राई कर रहे हैं, जो बेहतरीन हमको हो रहा है हम दे पा रहे हैं। तो भैया शुरू में तो कष्ट होगा ना, लोग आपको पहचानेगा नहीं, आपकी काबिलियत को नहीं समझेगा। लोग आप कुछ अच्छा बात बताइएगा तो लोग बोलेगा अरे सब आता है रोड पर, अब सिखाने बैठ जाता है। आप ऐसे सब कुछ सोचता है, ऐसे ही सोचिएगा। लेकिन क्या होता है कि जब कुछ दिन बीत जाता है, बोलता है ना लइकवा में तो दम है, मास्टरवा में तो दम है, सिखाता है लेकिन लेकिन बढ़िया से ठोक के सिखाता है, चीज़ अच्छा अच्छा बताता है। तो वैसे ही हो से पहचान हो जाता है। वैसे ही विटमैन साहब के साथ भी था, शुरू में छपवाए, इनका जो डेडिकेशन था अपने काम के प्रति, जो लगन था, उत्साह था, कम नहीं हुआ, करते रहे। शुरू में पहचान कम मिला इनको, ठीक है। क्या था इंपॉर्टेंस ऑफ द इंडिविजुअल, जो तरीका था इनका खुद का पहचान का, महत्व का बताने का था, ये उतना ज़्यादा जो चाहते थे जिस गति से ये आगे बढ़े वो गति नहीं मिला था इनको शुरू में। सबको को शुरू में ऐसे ही होता है बाबू, शुरू में कोई पेड़ में फल नहीं लगता है, बड़ा होता है, बड़ा होता है, वक्त लगता है। तो इसे इनको भी वक्त लग रहा था। In fact his collection of poems cost Whitman his job as it was taken to be obscene. अब क्या हुआ, इनका जो इसी दरमियान जिस समय अपना कविता का संग्रह को ये पब्लिश करवाना चाह रहे थे, तो क्या हुआ, इट वाज टेकन, कहाँ गया, हाँ,
In fact his collection of poems cost Whitman his job. इनका जो कविता छपवाने लगे तो इनका नौकरी खतरे में पड़ गया। अब भैया कोई काम कीजिएगा तो उसके बदला में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट देना पड़ेगा, उसको अवसरवादी कीमत बोलते हैं भैया, वो देना पड़ता है। जैसे अभी आप पढ़ रहे हैं तो आपको समय देना पड़ेगा, तभी आप सीखिएगा। सोचिएगा कि हम कुछ देखे नहीं, खाली टीवी देखे हैं और टिकटॉक बनाए, हऊ बनाए हऊ बनाए, और अगर तो पढ़ियो लें तो दोनों बात संभव नहीं है भैया। कोई एक ही काम होगा, या तो पढ़बे कीजिए नहीं तो वह काम कीजिए, दोनों काम कीजिएगा, दो नाव पे गोड़ रखिएगा ना तो क्या कीजिएगा, आप जानते हैं गोड़वा चिहरने पर क्या होता है।
अब उसके बाद क्या हुआ, it was taken to be obscene, ये मतलब बेकार का चीज हो गया, मतलब सोचा गया खरा गंदा काम है इसलिए इसको हटा दिया गया। इन 1881, 1881 में क्या हुआ, आफ्टर मेनी एडिशंस, बहुत सारा कि मैंने कोशिश की कि छप जाए छप जाए छप जाए, बहुत सारा करने के बाद Leaf of Grass finally found a publisher. Leaf of Grass जो इनका कविता का जो संग्रह था उसको एगो पब्लिशर अंततः मिलिए गया। Willing to print it uncensored, और जैसा लिखे थे बिल्कुल वैसा ही पब्लिश करने को एक तैयार हो गया। Translations of this collections were enthusiastically received in Europe. इनका जो कविताओं का जो संग्रह था ना उसको एकदम बढ़िया से ट्रांसलेट किया गया और यूरोप में पब्लिश किया गया without censored. But Whitman's remain relatively unappreciated in America. भैया यूरोप में तो हो गया लेकिन अमेरिका में, ये अमेरिका के आदमी थे तो अमेरिका में इनको रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा था, पहचान नहीं मिला था, तो इनको तकलीफ हो रही थी, भैया हम हमको अमेरिका में कुछ मिल में नहीं क्या है, हमको यूरोप वाला दे दिया तुम नहीं दिया जी, हाँ बुड़बक। It was only after his death that he could win appreciation in America.
अब सोचिए इनको अमेरिका में रिकॉग्निशन कब मिला, इनके मृत्यु के बाद वहां के लोग इनको पहचानना शुरू किए। इसलिए ये बात को ध्यान रखिएगा, कभी-कभी ज़िंदगी में भी बहुत कुछ हम हासिल नहीं करते हैं, लेकिन मरने के बाद हमको बहुत कुछ हासिल हो जाता है। आपकी मृत्यु मरणोपरांत आपको ये सब चीज़, इसको हम लोग पोस्ट थॉमस बोलते हैं यार, याद है ना।
An innovative expression of American individualism. America में जो इस तरह की बात हुई किसी खास चीज़ के प्रति अपने प्रति उनको रिकॉग्निशन इनके मरने के बाद ही प्राप्त हुआ। His important works include Leaves of Grass, इनका जो लेखनी का जो संग्रह था, कविताओं का जो संग्रह था, उसमें लीव्स ऑफ ग्रास 1855 में एंड ड्रम टैप्स 1866 में बहुत रिकॉग्निशन मिला इनको इन दो संग्रहों से। ठीक है, अब हम लोग क्या हुआ, ये तो हम लोग विटमैन के साथ के साथ जान गए। अब हम लोग सीख रहे हैं बाबू song of myself.
अब Song Of myself क्या है अब समझना है दोस्त। यहां पर ये कविता के बारे में, ये कविता का नाम से ही पता चल रहा है Song Of myself, मतलब मेरे बारे में, खुद के बारे में उनकी कविता है, इंडिविजुअल के बारे में जो कवि हैं वो अपने बारे में बताना चाह रहे हैं भैया आपको। हम लोग हर लोग का एक अपना पहचान है, तो ये भी उस पहचान के बारे में एक्सप्रेस करना चाहते हैं। I celebrate myself and sing myself, मैं खुद को सेलिब्रेट करता हूं। सेलिब्रेट करना मतलब जैसे हम लोग अपना जन्मदिन सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं, उस तरह से। और सिंग myself, और खुद में ही वो गाना भी गाते हैं। बहुत लोग होता है ना अपने धुन में रहता है तो मगन रहता है। बहुत सारा लड़का को देखे होंगे एकदम अपने धुन में रहता है, केकरो बात सुनना नहीं यार, मगन रहता है अपने में, टनाटन। आरा जिला घर बा, कौन बात के डर बा, हाँ बोला हो। And what I assume you shall assume, मतलब जो मैं सोचूंगा, मैं जो मानूंगा, आपको भी मानना पड़ेगा। मतलब सोचिए वो एक अलग आइडेंटिटी ऐसा है कि जो हम कहेंगे भाई आपको करना पड़ेगा, जो हम बोलेंगे वो आपको सुनना पड़ेगा, जैसा हम सोचते हैं वैसा आपको सोचना पड़ेगा। Something like this. For every atom belonging to me as good belongs to you, मतलब जो भी चीज, एटम्स कहने का मतलब सबसे माइन्यूट चीज, सबसे छोटा चीज जो हमारे से बिलोंग करता है ना, वो आपसे बिलोंग करेगा, इस टाइप का बात। सोचिए कितनी गहराई में कवि बोलना चाहते हैं, कितना जबरदस्त बात बोला हुआ है। मतलब जैसा हम वैसा आप भी, ठीक है। I loaf and invite my soul, I lean and loaf at my ease observing a spear of summer grass.
अब देखिए क्या बोलता है कवि, आई लोफ, देखिए इसका स्पेलिंग में देख लीजिए, इसका जो पहले इसका लोफ एक्चुअली उच्चारण चाहिए, एल ओ ए एफ होना चाहिए, बट यहां पर लिखा हुआ क्या है, एल ओ ए एफ ई लिखा हुआ है दोस्त। इसका मतलब क्या हो जाता है, वॉन्ड, ठीक है। I wander and invite my soul, मतलब वॉन्डर का मतलब क्या होता है, अलग अलग जगहों पर इसका अलग अलग अर्थ होगा। कहीं भटकने के सेंस में होगा, कहीं रुकने के सेंस में होगा, कहीं स्थिर होने के सेंस में होगा। आपको जैसा जगह मिलेगा इसके हिसाब से उसका अर्थ को वहां सेट कीजिएगा। एंड इनवाइट my soul, और मैं अपनी आत्मा को आमंत्रित करता हूं, इनवाइट करता हूं। I lean and loaf at my ease observing a spear of summer grass, मतलब गर्मी के दिनों में, समर मतलब क्या हो जाता है बाबू, समर का मतलब हो गया गर्मी के दिनों में जो घास होगा उसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो क्या हो जाएगा भैया, उसके टॉप पॉइंट पे देखेंगे तो क्या होगा, गर्मी के दिनों में घासें सूख जाती है तो आगे का जो उसका नुकीला तक आप फुतुंगिया बोला जानू हो, फुतुंगिया नुकीला हो जाला एकदम, भोकबन हूं तो सुई नियन घुस जाए देह में, एकदम टाइट हो जाला, टाट हो जाला, एकदम सीधा सीधा होखेला हनु। तो ओकरा में क्या हो जाई, my tongue every atom of my blood form from the soil and the air, मतलब मेरी जीभ, मतलब मेरा आवाज, मेरा तरीका कैसा हो जाएगा भैया, every atom of my blood मतलब मेरा खून का हर एक कतरा। एटम का मतलब क्या, सबसे सूक्ष्म हिस्सा, यानी सबसे, हम्म, सबसे छोटा हिस्सा, यानी कतरा हमारा, यानी खून का हमारा एक एक कतरा किस चीज से बना हुआ है भैया, फॉर्म फ्रॉम सॉइल। देखिए कैसा लिखा हुआ है फ्रॉम को, formed from this soil and air, इस मिट्टी और इस हवा से बनी हुई है। Born here of parents, born here from parents the same and their parents the same. अब देखिए कितना बड़का बड़का बात बोलल बा। बॉर्न here of parents मतलब यहां पर जो जन्म लिए हुए हैं हमारे माता पिता से, मतलब हमारे, हम अपने माता पिता से क्या लिए हैं, इनहेरिट किए हैं, मतलब हमको विरासत में मिला है। जो हम आज हैं, आप हैं, कौन कैसे हैं, तो जो हम लोग के माता पिता से जो हम लोग को मिला है विरासत में मिला है ना भैया। जो भी आपका खून होगा, ए होगा, बी होगा, ए बी प्लस होगा, जो भी जैसे भी होगा, तो क्या होगा, born here from parents the same, मतलब आप भी अपने माता पिता से ही जन्म लिए हैं, हम भी अपने माता पिता से, हर लोग अपने माता पिता से जन्म लेता है। And their parents the same, और वो भी अपने माता पिता से बिल्कुल वैसे ही जन्म लिए हैं। यानी हर लोग अपने माता पिता से ही उस गुण को अपने अंदर में इनहेरिट किए हैं, ठीक है। I now 37 year old in perfect health begin, मतलब मैं अब कितना हूं, 37 इयर्स का हूं, 37 साल का हूं, और परफेक्ट हेल्थ बिगिन, और मेरी स्वास्थ्य जो है बिल्कुल सही तरीके से शुरुआत हुई है, बिल्कुल सही तरीके, एकदम स्वस्थ, एकदम टनाटन, जे बोला से ऐसा। Hoping to cease not till death, और ये क्या सोच रहे हैं कवि महाराज कि हमारा ऐसने अवस्था कब तक रह जाएगा भैया, मृत्यु तक, यानी कि हमको बीमार नहीं पड़ेंगे, जैसन है वैसने रहेंगे, कब तक, मृत्यु तक। Creeds and school in abeyance, retiring back a while, sufficed at what they are, but never forgotten. अब देखिए जो हमारा क्रीड्स मतलब क्या होता है, बिलीफ, ठीक है, ये जो हमारा भरोसा है किसी चीज पे, विश्वास है,
कि स्कूल इन एमियंस, अब देखिए यहां पर एक फ्रेज का यूज किया गया है, इसका मतलब क्या होना होता है? सस्पेंडेड या विथहेल्ड, मतलब किसी के साथ होना, लटकना, उस पार्टिकुलर मोमेंट में रहना, इसको बोलते हैं इन एबियंस। जो हमारा धार्मिक भरोसा है, किसी चीज पे विश्वास है, मत है, ये कैसा होगा भैया? ये बिल्कुल उस सिचुएशन में ही रहेगा। रिटायरिंग बैक अ वाइल, मतलब किसी खास क्षण जब आप रिटायर होते हैं, रिटायर मतलब आराम करते हैं, लौट के आते हैं। सफिस्ड, <clears throat> यहाँ सफिस्ड का मतलब क्या होता है दोस्त? सेटिस्फाइड के सेंस में लिया गया, संतुष्टि के सेंस में लिया गया है। एट what they are, जो आप हैं, आप अपने आप को मानते हैं कि भैया हम जैसन बानी वैसे ही ठीक बा, रवा के कुछ बोले के जरूरत नहीं है, हम अपना में कोई सुधार करे के जरूरत नहीं है, हम ठीक बानी जा, जैसन बानी सब ठीक बानी हनु। बट नेवर फॉरगॉटन, कभी भी हमको भुलाया नहीं जाएगा। जैसे हम थे भैया वैसे ही हैं, मेरे काम बहुत सही है, हम जैसे गुण अपने पूर्वजों से लेकर आए हैं वही पूर्वजों का लिया हुआ ज्ञान गुण और अभी तक मेरे अंदर बरकरार है, हम इसको बदलना नहीं चाहते हैं, इसको हम भुलाना नहीं चाहते हैं। देखिए हम लोग अपने पूर्वजों से बहुत सारा गुण लेकर बैठे हैं ना, आपके दादा परदादा छह दादा आठ दादा बारह दादा जितने भी दादा होंगे, वहां से जो गुण चलता आ रहा है आपके पिताजी में आया, आपके पिताजी से आपके अंदर में आया, और ये गुण हम अपने अंदर से हटाना नहीं चाहते हैं, भुलाना नहीं चाहते हैं। I harbour for good और बैड, हार्बर मतलब क्या होता है? जैसे हार्बर का मतलब होता है बंदरगाह, जहां जहाज आके रुकती है, पानी जहाज। यहां पर हार्बर का मतलब क्या होगा? बंदरगाह ना भैया, ना ना ना। जहां अच्छा और बुरा जो विचार है आपका, जो आपके अंदर में जो गुण है जहां रहता है, मतलब हमारा शरीर, बुझा रहा है। I permit to speak at every hazard, मतलब मैं किसी भी हैजार्ड मतलब क्या, डेंजर, विकट परिस्थिति, किसी भी तरह से खराब सिचुएशन, अवस्था, उसमें I permit to speak मतलब मैं बोलने के लिए उसको परमिट करता हूं, मतलब उसको अलाउ करता हूं कोई काम करने के लिए। Nature without check with original energy, मतलब हैजर्ड नेचर विदाउट चेक, मतलब बिना किसी उस खोजबीन के पूरी वास्तविक ऊर्जा के साथ, जो एनर्जी थी उसी एनर्जी के साथ मैं उसको परमिट करता हूं किसी भी विकट परिस्थिति में बिना चेक किए हुए। ठीक है, तो ये हमारा कविता है बाबू।
ठीक है, अब इस क्वेश्चन है दोस्त, the poet enjoys himself and sings for the self. मतलब कविता जो है आ, ये खुद को खुद से इंजॉय करता है और खुद के लिए गाना गाता है, बिल्कुल सही बात है, ट्रू है। The speaker is different from others, speaker जो है बाकी लोगों से बिल्कुल अलग है, बिल्कुल सही, क्योंकि इसकी सोच बिल्कुल अलग है, सही बात है। The poet discards nature beauty, poet जो है नेचर की खूबसूरती यानी प्रकृति की खूबसूरती को डिस्कार्ड कर देता है, यानी कि नहीं मानता है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल गलत है। Every atom of blood is the same in all human beings, क्या हम लोगों का जो खून है, जो बनने का जो तरीका है, हमारा और आपका क्या अलग है? नहीं, हम सबका बनने का तरीका बिल्कुल सेम है। The poet is associated with a particular school of thought, क्या जो कवि है किसी खास तरह के विचारों के बारे में बोलना चाहता है, उससे जुड़ा रहना चाहता है? Yes, true. The poet has overcome his greed, क्या कवि अपने अंदर के लालच को ओवरकम कर लिया है, नहीं जीत गया है, उसके ऊपर विजय प्राप्त कर लिया है? यस, इट इज ट्रू, सही बात है। Who is the speaker of this poem, इस कविता का स्पीकर कौन है भैया? वॉल्ट व्हिटमैन, वॉल्ट व्हिटमैन, ठीक है। हाउ ओल्ड इज ही, वो कितने उम्र का है? थर्टी सेवन, याद होगा आपको, कविता में हम लोग पढ़े। Why does the speaker use you twice, वहां पर स्पीकर जो है यू को दो बार क्यों यूज किया भैया? इसलिए यूज किया गया है कि हम सबके शरीर में जो खून है बिल्कुल एक जैसा है, हमारा आपका किसी का भी लीजिए, सबका खून एक जैसा है, तो आखिर हम लोगों के सोच में अंतर क्यों है, ये कवि बोलना चाहता है, ठीक है। What is meant by nature without check with original energy, मतलब नेचर विदाउट चेक मतलब प्रकृति बिना किसी चेक के, उसका जांच के, विथ ओरिजिनल एनर्जी मतलब वास्तविक ऊर्जा के साथ। क्या बोलना चाहता है? मतलब हमारे दिमाग के अंदर चलने वाली जो सोच है उसका और जो खतरा यानी कि जो हमारे परिवेश में जो खतरा आ रहा है, जो डेंजर है, उसके लिए बताने की कोशिश किया गया है। What is the theme of the poem, इस कविता का थीम क्या है, अर्थ क्या है? ये कविता का थीम ये है कि हम लोग सब कोई एक जैसा हैं, फिर भी हमारे विचारों में इतना अंतर क्यों है? हम लोग धर्म के प्रति इतने कट्टर क्यों हैं? हम लोग आपस में एक दूसरे से लड़ते क्यों हैं? हम लोग खुश और दूसरे को खुश क्यों नहीं रहने देना चाहते हैं? मतलब जियो और जियो दो, जीने दो की नीति पे क्यों नहीं काम करते हैं? इस तरह का बताना चाहता है।
How does the speaker establish relation between me and you? ये मतलब यहाँ पर स्पीकर मतलब जो कवि है वो मी मतलब खुद से और यू मतलब जो उनकी बातों को सुन रहा है उससे ये कैसा रिलेशन को एस्टेब्लिश करना चाहते हैं। तो वही खून वाला रिश्ता, क्योंकि जब हम लोग दोनों सेम हैं, हम लोगों का खून एक है, हम लोग एक ही तरह के एंसेस्टर से बिलोंग करते हैं, तो आखिर हम लोगों में इतना डिफरेंस क्यों है? यही मेन चीज़ बताने की कोशिश की जा रही है।
अगला क्या है, what does he observe in summer. In summer में, गर्मी के दिनों में वो क्या ऑब्जर्व करता है? स्पीयर ऑफ ग्रास, एकदम नुकीला, अ, मतलब घास, सूखा हुआ घास, ऐसा ही ना। What does he hope to do, वो क्या करने का, अ, उम्मीद करता है? वो सोचता है कि हम अपने मृत्यु तक मेरे विचार जो हैं बिल्कुल ऐसे ही रहें और हम अपना काम करते रहें। What does he want to do with creed, वो क्रीड यानी कि जो सोशल बिलीफ है, रिलीजियस जो बिलीफ है, धार्मिक जो उसका जो मत है, उसके साथ वो क्या चाहता है, वो, वो क्या चाहता है, वो इस तरह के विचारों को स्कूल इन एम बी एस, इसको वो जानना चाहता है, समझना चाहता है, आखिर क्या है, आखिर हम लोग के अंदर में ऐसा डिफरेंसेस क्यों है, इसको वो समझना चाहता है। What does he want to speak about, वो किस चीज़ के बारे में बात करना चाहता है? वो हर उस हैजर्ड के, उस खतरे के बारे में बात करना चाहता है जो हम लोग के परिवेश में है। अरे भैया, हम आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, ठीक बा। जब हम तहन लोग के नुकसान पहुंचावे के चाहब तो का होई, ये ठीक बा गलत बा, बस ये सोचल लोग। जब हम नहीं चाहत कि हमरा संगे कोई गलत करो तो तहरा लोग संगे गलत होई तो का कहब लोग, सही बा ना नो। ये मतलब इस कविता को समराइज कीजिए, समरी लिखिए। इसलिए हम आपको क-, पूरा कविता को एक एक लाइन यही से बताते हैं कि आप लोग कम से कम समझ पाएं। क्या कीजिएगा, पोएम को एक दो बार आगे पीछे करके देख लीजिएगा, पूरा बढ़िया समझ में आ जाएगा बाबू। और जब तक समझ में नहीं आएगा आप कविता को अपने से नहीं लिख पाइएगा। हम तो तारा लोग के बोलले बनी, हम तारा लोग के सिखाई, मन में जे आवेला कोनो बात आई कुछ करी जरूरत नहीं खे, कुछ ना कर, चुपचाप जाके कमेंट बॉक्स में लिख के डाल दियल कर। हम बताए तारा लोग के ई जे तहार मन के इच्छा बा, जे बात बा, ओकरा के अंग्रेजी में कैसे लिखल जाला। Don't worry at all, I will guide you how to translate all those sentences, whatever, what kind of sentence, it doesn't affect, doesn't matter, I will guide you, don't worry. हम आपको गाइड करेंगे, आप बिल्कुल परेशान मत होइए। आप हमारे भोजपुरी पे मत जाइए, don't go, आप भेज के तो देखिए, हम आपको बताते हैं कैसे ट्रांसलेशन होगा उसका।
ठीक है, तो बिल्कुल घबराइए नहीं, पर समझिए लाइन लाइन को और उसके बाद वैसे ही उसको लिख दीजिएगा। नंबर तो भैया खूब बढ़िया आएगा, don't worry. What similarities does the poet draw between two human beings? ये जो कवि है ये दो इंसानों के बीच में, दो मानवों के बीच में किस तरह का समरूपता के बारे में बात किया है। देखिए भैया, दो ह्यूमन बीइंग एक जैसे हैं, हम लोग का दो गो आँख, दो गो कान, एगो नाक, एगो मुंह, दो गो हाथ, दो गो गोड़ भगवान जी दे दिए हैं, सब कुछ ठीक है, टनाटन है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। भगवान जी सब सब कुछ सामान दिए हैं, खूनों एक जैसन दिए हैं, बहुत बढ़िया। हम लोग का एगो दिल है, हाँ, आपका दो नहीं ना, ठीक है, आपका भी एगो है, सब कुछ एक जैसा है, तो हमारा विचार अलग अलग का है, हमारा सामाजिक धार्मिक सोच अलग का है भाई। हम चाहते हैं कि हम खूब बढ़िया से रहें, लेकिन तहन लोग ठीक से ना रह लोग, का है, का है बात भाई सन, क्या सोच ऐसन बा? हम अच्छा से रहें, जो सब हम जैसे बोले सब ठीक, जो तू बोलो सब सब गलत, का है, का है भाई? तहार खा, तहार खून खून बा, हमार खून पानी है, ये तो सोच ठीक नहीं खे, इहे बोलल चाहता नहीं जा, ठीक है। Explain the line hoping to cease not till death, मतलब इस लाइन को जो hoping to cease not till death, मतलब मृत्यु तक हम आराम नहीं करना चाहते, हम अपना काम करते रहना चाहते हैं। ये मेन मतलब है इस कवि का इस पोएम के माध्यम से कि भैया हम जब तक जीवित रहेंगे काम करते रहेंगे, इस सोच को लोगों को आगाह करते रहेंगे कि भैया इस तरह का सोच से बचिए। अगर आप नहीं बचिएगा तो आप भी उसी चक्रव्यूह में फंस जाइएगा और राउंड राउंड फुल स्टॉप हो जाएगा आपका जिंदगी का, और राउंड राउंड फुल स्टॉप में खत्म। कहो <laughs> ठीक बानू, <laughs> राउंड राउंड फुल स्टॉप जिलेबियों के कहल जाला। <laughs> चलो, मतलब इसलिए कवि का चाहता कि भैया जिंदगी भर काम कीजिए और जहां तक हो सके खुद अच्छा से रहिए और समाज को भी अच्छा से रहने के लिए प्रेरित कीजिए। और जो भी समाज में खतरा आ रहा है, खतरा मतलब कौन खतरा पैदा करेगा भाई, जो उस तरह का गंदा सोच वाला आदमी, उससे सबको आगाह भी कीजिए। अगर सोचिए, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत सारा यूट्यूब पे वीडियो बनाने वाला लोग है, पढ़ाने वाला लोग है, आपके समाज में भी लोग पढ़ाते होंगे, बहुत सारे शिक्षक लोग होंगे। आजकल भैया शिक्षा बहुत अलग टाइप का हो गया है। देखिए बुरा नहीं मानिएगा, शिक्षा में बच्चा और टीचर दोनों का एक अलग टाइप का माहौल बन गया है। बच्चा लोग आजकल पढ़ाई से थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो रहा है,
दूर भाग रहा है और टीचर लोग भी बच्चे को डिस्ट्रैक्ट करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। जितना हो सके बच्चा उससे दूर भागे, ऐसा कर दिए हैं। तो भैया कितना दिन चलेगा? बच्चा पढ़ेगा नहीं तो कल होके तो आप ही का गोड़ पे लात माराएगा, बोलेगा मास्टर साहब तो नहीं ना पढ़ावेलन, चलो ठीक बा साइड हटावा लोग। और कल होके आप ही को तकलीफ होगी। आज आजकल वो एंटरटेनर का ज़माना हो गया बा, जे पढ़ावता लोग एंटरटेन बेसी करता लोग, पढ़ावत नहीं खे। माने मैं लोग के हिसाब किताब कुछ ठीक नहीं खे, इनमें बहुत सारा जोड़ घटाव के अभी जरूरत बा, ठीक बा, तो समझे के चाहिए हमनी के।
उसके बाद क्या है, comment on the subjectism in the poem. Subjectism मतलब पर्सनल फीलिंग, मतलब आपका एक खास क्या आपका भावना हो सकता है किसी चीज को लेकर, आपको कमेंट करना है। Just you have to write it down whatever you think about एक पर्टिकुलर सिचुएशन पे, इंडिविजुअल पे आप सोचिए, and you have just to go through it, write it down, लिखिए, ठीक है। कैसे आप बता सकते हैं एक, एक इंसान की पर्सनल फीलिंग क्या हो सकती है, आप क्या चाहते हैं, दुनिया कोई भी आदमी क्या चाहता है। एक जनरल थॉट है कि आप खुश रहिए, अच्छा से काम कीजिए, जब तक जिंदा है तब तक काम कीजिए, और लोगों को, अ, चीर परिचित करवाइए उस परिस्थिति के बारे में, उस डेंजर के बारे में जिससे कि लोग अपने गलत रास्ता पे चले जाते हैं। मेरा काम क्या है? मेरा काम है कि आपको अच्छा से अच्छा ज्ञान देना, आपको सही रास्ता पे लाना। This is my job. मेरा काम है आपको बताना। And your job is what? Your job is to follow what I say. If you don't, what can I do? I can't help you out. अगर हम बोलें और आप उसको फॉलो ना करें, इसका क्या मतलब निकलता है? नथिंग, not at all, कुछ नहीं इसका अर्थ निकलता है। मतलब हम जो समझाएं आप समझिए, किस पे? अपने पैरामीटर पे, अपने दिमाग के बुद्धि विवेक पे। हम आपको बोले कि बउआ हो कुआं में कूद जाओ, तो क्या बोलेगा? अरे सर जी बोले हैं छपाक कूद जाए, गजब बुरबक है जी। अरे वो दूगो लड़का के बोलेंगे ये झोटा झोटी कर ले रे, वरन झकोरा पेर के नचा दे, बिक दे, तो जइए ओकर झकोरा पेर के फेंक दिए का। सोचे के पड़ी न हो कि हम का बोलता नहीं,
मारे के बोलता नहीं, झगड़ा करे के बोलता नहीं, बात ठीक बा, अपन बुद्धि नहीं खे, सोचा लोग तू का कहता। Think, think before doing any job. कोई भी काम करने के पहले सोचिए सामने वाला क्या बोला है और अपने लॉजिक, अपने पैरामीटर पे उसको चेक कीजिए एंड then do, तब काम कीजिए। किसी के बोलने पे कोई काम नहीं कीजिए, अपना बुद्धि विवेक का इस्तेमाल कीजिए।
Why does the poet not want to bother himself with creed and schools? मतलब कवि जो है इन चीजों से कोई संपर्क क्यों नहीं रहता, बॉदर क्यों नहीं रहता? कोई सरोकार क्यों नहीं रखना चाहता? किससे? क्रीड्स एंड स्कूल्स। क्रीड्स मतलब रिलीजियस बिलीफ से, धार्मिक मत से, जहां पर इस तरह का बात फैलाया जाता है, गंदी बातों को फैलाया जाता है। मतलब हम आपको गलत चीज़ सिखाएं, फलना सर जी हों वो गलत चीज़ सिखाएं, कोई दूसरे रिलीजन के लोग हों वो गलत चीज़ सिखाएं, तो मतलब ये गलत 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 गलत, सबको अगर गलत भावना को बढ़ाता चला जाएगा तो बाबू क्या होगा? पूरा समाज गंदा हो जाएगा। और समाज गंदा हो जाने से क्या होगा? हम लोग जी पाएंगे क्या? हो जाके देखिए ना, अलग अलग तरह का देश है, एक एगो देश है का पचहत्तरों को देश है जहाँ पर स्थिति बहुत बदतर है, इंटरनल वार है सबके बीच में, एक सोसाइटी दूसरे सोसाइटी से मार काट कर रही है। क्या हो रहा है ये? टोकरी में बंदूक बिक रहा है, क्या है ये? गलत धारणाओं को प्रोपेगेट किया जा रहा है और उसमें क्या हो रहा है, लोग एक दूसरे को मार काट रहे हैं बाबू। इस मार काट में किसका नुकसान हो रहा है? अल्टीमेटली हमारा खुद का नुकसान है, हमारे समाज का नुकसान है, हम सबका नुकसान है। तो हमको क्या करना चाहिए? सबको अवेयर कीजिए ना इस काम से, इस भावनाओं को, इस सबको बदलने की कोशिश कीजिए, तब देखिए एक स्वस्थ सुंदर समाज का निर्माण होगा।
What does the poet mean by nature without check with original energy? यहां पर कवि जो है क्या बोलना चाहता है? Nature without check with original energy. यहां पर यह बोलना चाहता है कि भैया हम लोगों की जो कंडीशन है बिल्कुल कैसी है, एक जैसी है। आपका ही भगवान जी सब कुछ सेम बनाए, हमको भी सेम बनाए, हम लोग दोनों एक जैसे हैं। फिर आखिर इस तरह के सोच में फ्रिक्शन क्यों है, भावनाओं में अंतर क्यों है? यहां पर यह बताना चाहते हैं कि हम लोगों को बोलने की पूरी आज़ादी है, तो इसका फायदा क्यों नहीं उठाएं, लोगों को अवेयर क्यों ना करें, इस आज़ादी का फायदा क्यों ना उठाएं बाबू। ये हमारा यहाँ पर बोलना चाहता है। इस तरह से दोस्त क्या करना है, हम लोगों को अपना कविता को ढंग से समझना है और उसके हिसाब से उसको एक्सप्रेस करना है बाबू। पांच लाइन दस लाइन जो आप लिख सकते हैं, अगर कोई भी कविता का आप सारांश को यानी दस लाइन लिखने लायक हो जाएंगे ना, किसी भी तरह का क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा, you would be able to write the answers. The first of all you have to go through each lines, try to translate by yourself and then try to write its summary. This will help you a lot, friends. तब आपको मजा आएगा, एक्चुअल मजा तब आएगा आपको, ठीक है। कोशिश कीजिएगा एक दो बार वीडियो को आगे पीछे करके देख लीजिएगा, जहां डाउट होगा वहां पर कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा बाबू, हम ट्राई करेंगे कि आपका काम हो जाए, ठीक है। मिलते हैं बाबू अगले वीडियो में एक नए पोएम के साथ, ठीक है। तब तक खूब मन लगा के पढ़िए। Best of luck.